चलिए अभी देखिए यहाँ पर आज वैसे हमने सुबह मॉर्निंग में क्लास लगा ली है, तो थोड़ा सा उसके बारे में देख लेना आपने, जो भी चीज़ें थी उनको बाद में देखेंगे, जो चीज़ें बच गई हैं उसमें भाषा वाले पोर्शन में। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा जानेंगे, आप सब लोग जैसा कि कह रहे थे कि बहुत सारे लोगों ने कहा था कि जो आपका पेपर जो है वो किस तरीके से रखा जाता है। देखिए पहली चीज तो ये ध्यान रखना है आपको कि इससे पहले जो आपको एग्जाम पूछा जाता था उसमें क्या था, उसमें आपको टोटल जो है 85 मार्क्स का होता था पेपर, ठीक है। तो हाँ हाँ 21 को नहीं लगी, 21 को संडे था, ठीक है, 21 को क्लास नहीं हुई, 21 तारीख को संडे था, ठीक है। तो 85 मार्क्स का रहेगा ये वाला आपका, एंड पहले जो है 85 का था, अब जो है आपका 100 का होगा ये, क्योंकि वैल्यूएशन इससे हटा दी गई है, ठीक है। तो ये चीज आपने क्लियर करनी है। तो यहाँ पर 65 क्वेश्चंस या यूं कहें कि आपका जो रहते थे वो कैसे थे, जो लिटरेचर या फिर आपका ग्रामर वाला पोर्शन होगा वो, लेकिन अब इसमें जो है आपका प्लस आपने 15 और ऐड कर लेना है, ठीक है। तो लगभग इतना आपका क्या रहेगा, लिटरेचर ही लिटरेचर और ग्रामर जो रहेगा थोड़ा बहुत उसको याद रखना है, बाकी जो 20 रहेगा वो वैसे ही रहेगा, 10 आपका एचपी, 10 आपका जो है दूसरी चीजें, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा आ, मोटा सा आइडिया रखना है कि इस तरीके से अभी लास्ट वाला जो एग्जाम है जो अभी होने जा रहा होगा आपका वो वाला, ठीक है। फिर जो दूसरी चीज रहेगी वो रहेगा कि इस वाले पेपर में देखना बहुत ही सिंपल सी कॉमन सी चीजें, नॉर्मल सी चीजें पूछी जाती है, डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाता है, कोई ज्यादा मुश्किल प्रश्न यहाँ पर आपको नहीं रखा गया है। लेकिन एक चीज ध्यान ये रखनी है आपको कि आपका जो पेपर है वो नेगेटिव मार्किंग वाला होता है, एंड नेगेटिव मार्किंग में क्या चीज रहेगी कि वहां पर आपको ज्यादातर जो आप गलती नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक पीजीटी वालों के लिए है, हालांकि एलटी कमीशन में इस तरीके की कोई चीज नहीं रहेगी। हाँ, हाफ मार्क्स का ही होगा क्वेश्चन, लेकिन आपको ये थोड़ा सा याद रखना है जैसे भी जो भी है, ठीक है। एंड सिंपल सी बात है, नेगेटिव वाला वो ध्यान रखना है, पीजीटी वालों ने, एलटी वालों ने उसमें कोई ज्यादा वो नहीं रखना है, क्योंकि एलटी का जो है उसमें नेगेटिव मार्किंग आपको नहीं होगी। तो ये पीजीटी का पेपर है जो 2020 में हुआ था, हालांकि इसके बाद वाला मेरे पास था नहीं तो मैंने यही वाला निकाला है आपके लिए, हालांकि अगर वो होगा किसी के पास तो उसको भी देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिंपली इसको जल्दी जल्दी देखेंगे, उसके बाद हमारे पास जो ये फोर्ट विलियम कॉलेज से आ, होगा, क्लास चल रही है क्या, क्या कह रहे हैं डिम्पल? आई थिंक इनके पास नेटवर्क नहीं है, मैंने पहले भी कहा था नेटवर्क नहीं आ रहा है क्या? क्लास चल रही है, हाँ चल तो रही है, ठीक है। तो हम इसको देखेंगे, थोड़ा सा देखना यहाँ पर।
इसमें देखेंगे आप जो भी चीजें मैंने आपको पहले दिन बताई थी उन हर एक टॉपिक से आपको प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। जैसे I think Sonia ma'am कह रहे थे या कोई और कह रहा था कि जो आपका इसका सिलेबस क्या होगा, सिलेबस तो मोटे तौर पर वही चीजें हैं कि लिटरेचर प्लस ग्रामर प्लस आपका एचपीजी के एंड वर्ल्ड का जो सामान्य सा ज्ञान है, या जिसको हम कहते हैं कि जो आपका करंट टाइप, ठीक है, ऑल ओवर वर्ल्ड का, वो थोड़ा सा रहेगा। बाकी जो चीजें आपको मैंने पहले दिन बता दी थी कि हर एक टॉपिक से आपको एक एक प्रश्न रहेगा, वही चीज यहाँ पर पूछी गई है। देखिए सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है यहाँ पर, इसमें लिखा गया है बायोग्राफिया लिटरेरिया किसकी रचना रही है। तो सीधा सा प्रश्न पूछा गया है, देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन, पाश्चात्य काव्यशास्त्र। हालांकि मैंने पहले आपको ये भी कहा था कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र जो है यहाँ पर थोड़ा सा कम पूछा जाएगा, वनस्पत आपका जो भारतीय काव्यशास्त्र है, तो एलटी कमीशन में पाश्चात्य काव्यशास्त्र ज्यादा रहेगा, ये चीज आप ध्यान रख लीजिए। एंड यहाँ पर पीजीटी कमीशन में अभी फिलहाल पहला ही प्रश्न जो है वो आ, हमें पाश्चात्य काव्यशास्त्र का दिख रहा है। तो बायोग्राफिया लिटरेरिया ये आप सब लोग जानते हैं, इसमें देखिए सिंपल सा प्रश्न है, टीएस जो सैमुअल टेलर कॉलरिज थे वो इसके लेखक रहे हैं, याद रखना है आपको। देखिए जितने भी नाम हैं सारे के सारे इंपॉर्टेंट है और इन्हीं नामों को ही आपने पढ़ना होता है पाश्चात्य काव्यशास्त्र में, खासकर पीजीटी के लिए तो आपको यही नाम देखने हैं मेन जो रहेंगे, जो मध्यकालीन और जो नई समीक्षा जब से शुरू हो रही थी, मतलब उस टाइम के जो लेखक रहे हैं उनको ज्यादा फोकस किया जाता है देखना, ये ध्यान रखना है आपको। अब एक चीज तो ये होगी, ये प्रश्न यहाँ पर पूछ लिया गया, हमारे काम है इन चीजों को फोकस करना, ठीक है। ये जो चार चार नीचे विकल्प है ना, इन्हीं को आपने फोकस करना है और इन्हीं से ही आपके प्रश्न बनते हैं और यही एक स्ट्रेटजी होती है आपको प्रीवियस ईयर पेपर पढ़ने का मतलब यही रहता है। और दूसरी चीज कि उन पेपर को जब आप सॉल्व करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपने उसका आंसर जो ऐसा ही निकाल लिया, आपका काम हो गया। आपका काम है कि उनके अन्य जो ऑप्शंस हैं उन ऑप्शंस को खंगालना कि वो वहां पर क्यों रखे गए हैं, दूसरी बारी के लिए जो प्रश्न जो है वो उनसे ही बनेगा, ठीक है। तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, ओके, याद रखना है इनको देखना। इलियट, इन्होंने सिद्धांत भी कुछ दिए हैं, मैथ्यू अर्नोल्ड ने कविता के बारे में भी कुछ चीजें कही हैं, तो वो चीजें भी जरूरी हैं। हर एक चीज है उनके बारे में डिस्कस हम आज नहीं करेंगे, आज मैं सिंपली यहाँ पर आपको क्वेश्चन ही दिखा रहा हूँ, तो ये चीजें आपने यहाँ पर इतनी ही ध्यान रख लेनी है, ठीक है। यस पूनम, पूनम कुछ कह रहे थे, चलिए शायद नेटवर्क कम है उनके पास भी, वो भी चले गए क्लास से। तो पहला हो गया देखना पाश्चात्य काव्यशास्त्र से, आप नोट डाउन करते रहिए टॉपिक। तो पहला टॉपिक हो गया पाश्चात्य काव्यशास्त्र। दूसरा हो गया देखिए अंग्रेजी शासनकाल में हिंदी के संबंध में आम फहम और खास पसंद भाषा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको हम अभी पढ़ रहे हैं, ठीक है। ये टॉपिक हमारा चल रहा है अभी देखना, ये टॉपिक अभी हम कर रहे हैं। हिंदी के उत्पत्ति और विकास की बात हम अभी फिलहाल हमने कहां तक देखा था, अठारह सौ तक देखा है, फोर्ट विलियम कॉलेज तक। हालांकि वहां पर लल्लू लाल वगैरह जो भी रचनाकार रहे हैं वहां तक हम पहुंच चुके हैं।
अभी ये जो बात कही थी, ये कही थी राजा प्रसाद शिव प्रसाद सितारे हिंद ने, और इनका जो समय था ये था 1826 के आसपास। तो आप ये मान के चलिए कि 1850 के आसपास इन्होंने ये बात कही है। तो सिंपल सी बात याद रखना है। यहाँ पर एक और प्रश्न ऐसे भी पूछा जाता है, देखना ये जो राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद रहे, ये किस प्रकार की हिंदी के पक्षधर थे? तो इन्होंने अरबी और फारसी मिश्रित जो शब्दावली थी, जिसको हिंदुस्तानी कहा जाता है, या जो उर्दू नुमा हिंदी है, इसके ये पक्षधर थे। और उसी में ये चीजें आती हैं, देखना, आम फहम और खास पसंद। खास पसंद कैसे होती है देखना, जिस तरीके से हम हिंदी में आज के समय में क्या देखते हैं, जैसे आज के समय में हम देखते हैं कि कुछ लोग जो अपनी हिंदी में अंग्रेजी के शब्दों का इस्तेमाल करते हैं और हमें लगता है कि वो बहुत ज्यादा हाई प्रोफाइल या कोई पॉश पर्सनैलिटी है, लेकिन अमूमन ऐसा नहीं होता। भाषा क्या है, वो एक अभिव्यक्ति का ही सिर्फ माध्यम है, बाकी उससे आपकी कोई पर्सनैलिटी को नहीं आंका जा सकता। ये चीज इंपॉर्टेंट है। तो राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद उस वक्त क्या कहते थे, इन्होंने ये कहा था कि अगर हमें हिंदी को गंवारूपन से निकालना है तो हमें अंग्रेज, ये जो आपका उर्दू और फारसी के शब्द हैं, इनको जो है अपनाना पड़ेगा। ये बात इन्होंने कही थी। और यही चीज हम आज के समय में भी देखते हैं, बहुत सारे लोगों का भी ये मत रहता है कि अगर हमें आधुनिकता के साथ या मतलब अगर ज्यादा वो दिखना है, हमें सभ्य दिखना है, तो हम क्या करेंगे, हिंदी के साथ साथ जो अंग्रेजी के शब्दों का इस्तेमाल भी करेंगे। ठीक है, बहुत तो तबका ऐसा भी है हमारी सोसाइटी में। ऐसा क्या मतलब मैक्सिमम लोग यही सोचते हैं कि जो हिंदी के साथ अंग्रेजी के शब्दों का इस्तेमाल करता है वो बहुत ज्यादा ये है, मतलब सही है। ठीक है, तो ये सोच इसकी रही थी। ठीक है, राजा शिव प्रसाद सितारे। चलिए इसके बारे में विस्तार से आगे देखेंगे, अभी आपको सिंपली आंसर से ही मतलब है और आपको पता रखना है। तो देखिए दूसरा वाला प्रश्न कहाँ से बना, हिंदी की उत्पत्ति से रिलेटेड। ये प्रश्न आता ही आता है, देखना राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद के बारे में। आपका जो राजा लक्ष्मण सिंह है, इन्होंने भाषा किस प्रकार की रखी, तो इन्होंने संस्कृत निष्ठ रखी थी। बाल मुकुंद गुप्त ये हिंदी के पक्षधर रहे, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। बाल मुकुंद गुप्त ने इसको साहिबाना पादरियाना भाषा कहा था, ये भी आप याद रखेंगे। चलिए वो भी आगे देखेंगे। भारतेंदु हरिश्चंद्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र तो हम सब लोग जानते हैं, इसने कहा था हिंदी नई चाल में ढली थी। देखिए मैंने पहले भी कहा था ना कि प्रश्न क्या रहेगा, प्रश्न रहेगा आपको यहाँ पर सिंपली कैसा कि इनको आपको मतलब जो ये चार विकल्प हैं इनसे ही तो प्रश्न बनते हैं। पूछा गया है ना ये वाला भी, हिंदी नई चाल में ढली, बाल मुकुंद गुप्त। चलिए वो शायद आपको नहीं पूछा गया होगा, लेकिन ये पूछा जा सकता है जो मैंने अभी आपको बताया कि साहिबाना पादरियाना किसने कहा था उर्दूनुमा हिंदी को। राजा लक्ष्मण सिंह संस्कृत निष्ठ हिंदी पूछे गए हैं ये वाले सवाल भी। ठीक है, तो एक चीज और ध्यान रखनी है, देखना जिन लोगों ने अभी तक अपना पेमेंट नहीं किया है वो प्लीज काइंडली कर लें, क्योंकि मेरे पास जो है सिर्फ और सिर्फ फीस कलेक्ट करने का काम नहीं है, क्लासेस लगवानी भी है। ठीक है, और ऊपर से टाइमिंग सही नहीं बैठ पा रही है, तो ये लोग, ये आप जो है अपना जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको खुद ही समझते रहें साथ साथ में। एंड मैंने पहले भी कहा था कि आपकी जो स्टूडेंट आईडी है उसको भी आपने साथ में बताना है, क्योंकि उसमें एक नाम से बहुत सारे लोग हैं। ठीक है, तो स्टूडेंट आईडी कहाँ पर मिलेगी आपको, आपने अपने प्रोफाइल पिक के ऊपर क्लिक करना है और जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे वैसे ही आपको अपने नाम के आगे ब्रैकेट में एट द रेट करके कुछ लिखा आएगा, वही आपकी स्टूडेंट आईडी है। तो जब भी फीस करेंगे उसके बाद आपने क्या करना है, उस स्टूडेंट आईडी को आपने स्क्रीनशॉट साथ में रखना है। ओके, चलिए, तो फिर तीसरा दो प्रश्न हो गए, एक हो गया पाश्चात्य काव्य शास्त्र से, दूसरा हो गया आपका हिंदी की उत्पत्ति और विकास से, ठीक है, इसको याद रखिए।
हेलो।
हाँ जी,
सर वो अ, मैं तो सैटरडे या संडे को ही कर सकती हूँ आपको तो पता है।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, वो अभी क्लास के बाद करते हैं बात इस पर, अभी चलने देते हैं क्लास को।
ठीक है।
चलिए दूसरा चीज आएगी यहाँ पर, अगला जो तीसरा प्रश्न है देखिए, ये है बीती विभावरी जागरी अंबर पनघट में डुबो रही ताराघट उषा नागरी, जयशंकर प्रसाद। आधुनिक काल की पंक्तियां लगभग पांच से सात पंक्तियां आधुनिक कालीन काव्य की, ठीक है। सिंपल सा प्रश्न, मतलब सिंपल सा तो क्या, मतलब सीधा सा आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि आपका भारतेंदु युग से लेकर के नई कविता तक आपको हर एक कवियों से पंक्तियां भी पूछी जाएंगी, याद रखना है। देखिए जितने भी प्रसिद्ध नाम हैं वही यहाँ पर रखे गए हैं, कोई भी ऐसा एक्स्ट्रा नाम यहाँ पर नहीं रखा गया है। नरेंद्र शर्मा जो आपके प्रेम और मस्ती के कवि रहे हैं, इनसे भी आपको कुछ कुछ चीजें याद रख लेनी है, ठीक है। बाकी तो आप ऑलरेडी जानते ही हैं। तो आधुनिक काल के लेखकों की कविताएं या पंक्तियां जो रही हैं उनकी, ये चीज भी याद रखनी है। ओके, तो ये हो गया तीसरा यूनिट, देखिए आपका जो आधुनिक काल वाला। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कहानी गद्य विधा, सीधा सा कहानी में पूछा है कि संयुक्त परिवार की जो मर्यादा है वो किस कहानी में बताई गई है। तो यहाँ पर आपका बड़े घर की बेटी, देखिए प्रेमचंद की जो कुछ कहानियां हैं, जो प्रसिद्ध प्रसिद्ध कहानियां रही हैं, इनसे आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि सामाजिकता के ऊपर इन्होंने लिखा, कुछ इनकी जो है जिसको हम मार्क्सवादी विचारधारा से संबंधित कहानियां रही हैं, ठीक है, वो भी रही हैं, उनके बारे में थोड़ी सी चीजें याद रखनी है आपको। जैसे ईदगाह है वो बाल मनोविज्ञान पर आधारित इनकी रही है, बड़े भाई साहब जो है वो शिक्षा व्यवस्था पर आधारित इनकी कहानी रही है। इस तरीके से आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि हर एक कहानी का क्या क्या उसमें जो आपकी आधार भूमि रही है। तो कहानी, नाटक, उपन्यास, इन तीनों से आपका सेम प्रश्न बनता है। देखना कैसा प्रश्न बनेगा। एक तो रचना किसकी है, दूसरा उस रचना की स्टोरी क्या है, तीसरा मतलब यही उसी में ही विषय आ जाएगा, चौथी चीज हो जाएगी आपका कि उसमें अगर कोई पात्र पुत्र जो रहे हैं उससे संबंधित प्रश्न बनता है, ठीक है। यही आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना। देखिए कहानी गद्य विधा से भी प्रश्न आ गया। एंड चौथ अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से नाटक किस नाटक में वैदिककालीन पृथु, देखिए एक बार फिर से नाटक का विषय मैंने पहले भी बताया था, तो पृथु था धरती का पहला राजा, और इसी तरीके से जो आपका नेहरू था वो भी भारतवर्ष का पहला प्रधानमंत्री था। तो उन दोनों के सामने चुनौतियां सेम थी, एक को राष्ट्र बनाना था, दूसरे को विश्व बनाना था, मतलब पूरे मतलब राज्य चलाना था। तो ये बात यहाँ पर ध्यान रखना है। प्रेमलता कह रहे हैं कि स्क्रीन शो नहीं हो रही है, I think आपके पास नेटवर्क कम है, बाकियों को शो हो रही है या नहीं हो रही है?
हो रही है सर।
हो रही है सर।
हम्म, तो ध्यान रखना ये देखना।
हो रही है सर।
हाँ चलिए देखिए इसको भी आप नेटवर्क देख लीजिए, प्रेम, प्रेमलता मैम नेटवर्क देख लीजिए सब लोग। फिर अगला जो आ गया देखिए फिर से नाटक से भी आ गया, अब उपन्यास से दिलो दानिश कृष्णा सोबती, सीधा सा प्रश्न, कुछ भी करने को नहीं है। मेहरुनिसा परवेज, इनके भी कुछ एक उपन्यास जरूरी है। नासिरा शर्मा, ठीक की मंगनी बहुत इंपॉर्टेंट है, मृदुला गर्ग वगैरह वगैरह, मतलब इनके एक एक उपन्यास। महिला लेखिकाएं, खासकर महिला लेखिकाएं आपको चाहे वो कहानी की रही हो चाहे आपकी उपन्यास की लेखिकाएं रही हों, उनसे संबंधित प्रश्न आपको जरूर याद रखना है, ठीक है। तो देखिए उपन्यास से भी हो गया। फिर उसके बाद सातवां प्रश्न है, दिल कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, नागार्जुन की कविता, बहुत ही इंपॉर्टेंट कविता है देखना। अकाल और उसके बाद कविता रही इनकी, उसकी ये पंक्तियां बहुत ही श्रेष्ठ पंक्तियां हैं, इनको याद रख लीजिए। जितने भी आपके यहाँ पर जो यूं कहें कि प्रगतिशील लेखक रहे हैं, वैसे ये प्रगतिवादी इनमें स्वर था, हालांकि प्रगतिवाद के अंतर्गत यहाँ पर त्रिलोचन और नागार्जुन दो ही नाम आते हैं। केदारनाथ अग्रवाल जो है ये प्रगतिवादी पंथ के नाम से इसको जाना जाता है, प्रगतिवाद का जो प्रगतिशील त्रयी है उसके अंतर्गत इसका नाम नहीं आता, हालांकि प्रगतिवादी ये रहे हैं। मुक्तिबोध भी आपका प्रगतिवादी स्वर का रचनाकार रहा, लेकिन इसको मूल रूप से हम कहाँ पर रखते हैं, नई कविता का पहला कवि। और दूसरी चीज याद रखनी है आपको इसके बारे में कुछ अन्य, जैसे कि इसको हम कहाँ पर रखेंगे, तार सप्तक के कवियों में, ठीक है, वहां से प्रश्न बनेगा। तो सभी इंपॉर्टेंट है देखना, और इनकी पंक्तियां मैंने पहले ही कह दिया कि पांच सात पंक्तियां आपको जो है आधुनिक काल से पूछी जाएंगी, तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक वो भी है, ठीक है। फिर आता है यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा तार सप्तक के कवि हैं। देखिए ये शायद मैंने आपको बताया नहीं था अभी, या बताया भी है। जैसे हम आगे बढ़ेंगे इस चीज के बारे में, आदिकाल से आप देखेंगे, आदिकाल से प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सी रचना किस प्रकार की है, या गद्य काव्य है या कुछ और अन्य है, या फिर उसके बाद भक्तिकाल में जाएंगे, वहां पर प्रश्न बनता है कि कौन सा कृष्ण कवि है, कौन सा आपका राम कवि है, कौन सा सगुण है, कौन सा सूफी है, कौन सा संत है। इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है देखना। और ऐसा ही प्रश्न आप देखेंगे भक्तिकाल में एक और बनता है कि अष्टछाप का कवि कौन सा है या कौन सा नहीं है, ठीक है, ये भी प्रश्न रहेगा। रीति काल में जाएंगे तो वहां पर रीति सिद्ध, रीतिबद्ध, मतलब आपको पहचान होनी चाहिए साहित्यकारों की, कौन सा साहित्यकार किस युग का है और किस धारा का रहा है, ठीक है, ये प्रश्न आपको जरूर बनेगा। तो ठीक यही चीज यहाँ पर तार सप्तक से बनती है। आधुनिक काल में एक चीज और पूछी जाती है देखना, जितने भी हमारे भारतेंदु युग से लेकर के नई समीक्षा तक या नई कविता तक रहे हैं, उन सब के बारे में भी आपको प्रश्न बनता है कि आपका द्विवेदी युग का कवि कौन सा रहा है, आपका भारतेंदु युग का कौन सा रहा है, आपका छायावाद के कौन से रहे, प्रगतिवाद के कौन रहे, प्रयोगवाद के कौन रहे, नई कविता के अंतर्गत कौन आते हैं, ऐसे भी आपको प्रश्न याद रखने होता है, ठीक है। फिर जाएंगे अगर आप उपन्यासों में, तो उपन्यास में भी आप देखेंगे प्रेमचंदोत्तर, प्रेमचंद पूर्व, प्रेमचंद युगीन, इस तरीके से आप देखेंगे उपन्यासों को बांटेंगे। नाटककारों को भी ऐसे बांटा जाता है एंड कहानीकारों को भी आपको ऐसे बांटा जाएगा। तो मतलब सामान्य परिचय आपको किसका पता होना चाहिए, लेखकों का, ठीक है, आपका आदिकाल से लेकर के अंत तक जो भी चीजें रहेंगी उन सब से आपको एक एक प्रश्न जो है जरूर बनेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हो गया आपका तार सप्तक, देखिए आधुनिक काल से भी आ गया। यहाँ पर है यम और नचिकेता की कहानी पर आधारित रचना। तो देखिए मैंने जैसे हम वैदिक साहित्य से ही पढ़ रहे थे कि जो कठोपनिषद के अंतर्गत आने वाली यम और नचिकेता की कथा है उस पर आधारित बहुत सारी रचनाएं रही हैं। तो यहाँ पर आपको याद रखना है आत्मजयी, ठीक है, आत्मजयी कुंवर नारायण की रचना रही है और सारी ही रचनाएं श्रेष्ठ हैं, ऐसा नहीं है कि कोई भी एक आधी रचना जो यहाँ पर रखी गई है बाकी यहाँ पर नहीं है। तो समस्त रचनाएं देखना कहीं ना कहीं आपको एग्जाम में पूछी जाएंगी, इधर नहीं पूछी गई है लेकिन दूसरी जगह कहीं ना कहीं आपको ये जरूर मिलेंगी। ओके, तो इन बातों को आपने थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान भी रख लेना है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए प्रेमचंद के किस उपन्यास में दहेज की, देखिए फिर से उपन्यास वाला वैसा ही प्रश्न पूछा गया है कि उपन्यास में क्या चीज बताई गई आपको कि उसकी पृष्ठभूमि याद रखने हैं, इसी तरीके के प्रश्न बनेंगे। देखना उपन्यास की पृष्ठभूमि यहाँ पर है निर्मला, जिसमें अनमेल विवाह की बात की गई है, ठीक है। फिर आता है देखिए कौन सा द्विवेदी युगीन हिंदी कविता की प्रवृत्ति, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, बार बार पूछा गया है ये वाला सवाल देखना। शायद नेट नहीं चल रहा, हाँ नेट नहीं हो रहा है आपके पास, जिन लोगों को शो नहीं हो रहा है उनके पास नेटवर्क की प्रॉब्लम है, वो अपना नेटवर्क चेक कर लें। देखिए जितने भी आपके युग रहे हैं उन सब की विशेषताएं आपको यहाँ पर पूछी गई हैं, आ, मतलब द्विवेदी युग की पूछी गई है कि जो नहीं है, तो व्यक्तिकता जो है ये किसके अंतर्गत आती है, ये प्रयोगवाद के अंतर्गत आती है। आ, आपके आधुनिक काल जो भी रहा है जितने भी उसको हम भागों में विभक्त करते हैं, जो उपभाग हैं उसके, जैसे भारतेंदु में हम देखेंगे कि मध्यकाल और जो आधुनिक काल के बीच एक द्वंद्व था वो रहेगा, या फिर भारतेंदु युग की एक बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता मानी जाती है जिसको हम समस्या पूर्ति मानते हैं, ठीक है। वैसे द्विवेदी युग की इतिवृत्तात्मकता है, हालांकि एडिशनली ये प्रबंधात्मकता और उपदेशात्मकता भी उसमें जुड़ जाती है। इसके अलावा आपका छायावाद आ जाएगा तो वहां पर रहस्यवादिता या असीम सत्ता जो है उसके प्रति प्रेम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका प्रगतिवाद आ जाएगा, तो वहां पर तो हम सब लोग जानते हैं कि शोषण के विरुद्ध जो है वो आवाज उठाने वाले लेखक रहे हैं, शोषण का विरोध वहां पर रहा है। एंड उसके बाद आपका प्रयोगवाद आता है, वहां पर व्यक्तिवादिता रहती है, तो वो व्यक्ति को महत्व देते हैं, जबकि जो प्रगतिशील लेखक रहे हैं उन्होंने समाज को महत्व दिया है प्रगतिवाद के अंतर्गत। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी हमारे ये उपभाग रहे हैं आधुनिक काल से, उनसे भी आपको प्रश्न बनेगा, ठीक है। फिर आता है भारतेंदु का कौन सा नाट्य रासक। देखिए पहले भी मैंने कहा था कि नाटकों का प्रकार, तो नाटक से दूसरा प्रश्न आपको बन गया। मैंने कहा था कि आपको नाटक वाले पोर्शन से सेवेंटी थर्टी का रेशियो रहेगा देखना, नाटक नहीं सॉरी जो आपका गद्य वाला पोर्शन है, तो यहाँ पर आपको एक और चीज देखने को मिल गई वैसे ही गद्य से संबंधित। देखिए दूसरा प्रश्न भी गद्य साहित्य से ही रखा गया है, जयचंद के मूर्खता मूर्खतापूर्ण कुचक्र, तो ये आपको याद रखना है कि ये प्रायश्चित नामक इनका जो नाटक रहा है, इससे जयशंकर प्रसाद से हमेशा आपको ऐसा ही प्रश्न बनेगा देखना। जयशंकर प्रसाद से पूछा जाता है कि इसके नाटकों की जो पृष्ठभूमि रही है या नाटकों के आधार क्या थे वो वाला, जबकि भारतेंदु से आपको प्रश्न बनता है कि भारतेंदु के नाटकों का प्रकार क्या था। जैसे इसका भाण कौन सा है, भाण होता है आपका जिसको हम एक पात्रीय नाटक भी कहते हैं, ठीक है।
इसके बारे में हम देखेंगे जब नाटक के बारे में विस्तार से जानेंगे वो वहां पर। फिर दूसरी चीज यहाँ पर आपको याद रखना है, जैसे उसका भाण हो गया, प्रहसन हो गया, लास्य रूपक हो गया, गीति नाट्य हो गया, इस तरीके से आपको जरूर याद रखना है। फिर उसके अनुवादित नाटक हैं, वो वाला प्रश्न भी पूछा जाता है, जैसे नील देवी जो बहुत ही प्रसिद्ध उसका नाटक रहा है पहला, ठीक है, ये भी याद रखना है। तो दोनों दोनों जो है बहुत प्रसिद्ध नाम है, एक भारतेंदु और जयशंकर प्रसाद नाटक के क्षेत्र में। एक के नाटकों का प्रकार, दूसरे के नाटकों की जो विषय वस्तुएं हैं, प्रसाद की विषय वस्तुएं और जो आपका दूसरा आपका भारतेंदु हरिश्चंद्र है, उससे क्या याद रखना है, उससे आपको याद रखना है उसकी प्रकारों की, ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र के। फिर आता है यहाँ पर देखिए, किस साहित्यकार ने अपनी आत्मकथा को स्मृति यज्ञ, तो ये सामान्य सा प्रश्न नहीं था, थोड़ा सा यहाँ पर डिफिकल्टी हो सकती थी इस प्रश्न को पढ़ने के लिए। तो ये जो रहे हैं हरिवंश राय बच्चन, हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा जो है देखना, मैंने आपको कहा भी है कि आत्मकथा से संबंधित प्रश्न आपको साथ साथ में याद भी रखते रखने हैं, है ना। जो आपका टेस्ट वगैरह होगा देखना अभी आगे आने वाला, तो उसमें आपको जो ये गौण विधाएं हैं इनको आपने कुछ कुछ विधाओं को खुद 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 भी करते रहना है, ठीक है। तो ये बात आपने यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। ओके, धीरे बोलो तो I think फिर क्वेश्चन कंप्लीट नहीं हो गया हमसे, धीरे तो <laughs> ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान रख लीजिए। और स्मृति यात्रा किसने कहा था, हरिवंश राय बच्चन ने। फिर इसके अलावा अगला जो प्रश्न है देखिए पंद्रहवां, यहाँ पर आत्मकथा से भी प्रश्न आ गया देखना, गद्य की जो गौण विधाएं हैं, ऐसा नहीं है कि वो इंपॉर्टेंट नहीं है, वो ज्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि उनको हम अक्सर छोड़ देते हैं, ठीक है, इसलिए मैंने कहा है कि उनको साथ साथ में पढ़ते रहना है। निम्नलिखित में से कौन सा निबंध हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है? अब देखिए, पहले भी कहा था आपको कि आपको हर एक विधा पढ़नी है, अब निबंध से भी अगला प्रश्न आ गया, ठीक है, निबंध से भी प्रश्न आपको दिख रहा है। तो यहाँ पर रेती के फूल, ये रामधारी सिंह दिनकर का था। फिर इसके बाद देखिए, शशि बदनी है नायिका ताप हरित है जोय, पंक्ति में कौन सा अलंकार है, तो परिकर अलंकार। तो एक आधा प्रश्न यहाँ पर अलंकार से संबंधित प्रश्न रखा गया है। निसंदेह शब्द में कौन सी संधि है, नी प्लस संदेह, तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना है, विसर्ग संधि है, सिंपल से प्रश्न है। उसके बाद कारवां किसका एकांकी संग्रह है, तो भुवनेश्वर का। तो देखिए नाटक का भी एक उपभाग है एकांकी, वहां से भी आपको प्रश्न रखे गए हैं, है ना। फिर इसके बाद नेक्स्ट है आपके पास मौन भी अभिव्यंजना है। फिर से आधुनिक काल की एक एक पंक्ति आ गई, अज्ञेय की पंक्ति, बहुत ही श्रेष्ठ पंक्तियां हैं अज्ञेय की, उनको भी पढ़ना पड़ेगा। धर्मवीर भारती ने भी पंक्तियां अच्छी लिखी हैं, मुक्तिबोध की तो खैर है ही है, रघुवीर सहाय से भी आपको याद रखनी है। परम अभिव्यक्ति लगातार घूमती है जग में, पता नहीं जाने कहाँ जाने कहाँ, तो मुक्तिबोध की ये जो अंधेरे में कविता है उसकी ये पंक्तियां हैं, बहुत ही श्रेष्ठ पंक्तियां हैं, इनको भी आप जरूर याद रखें। कुंवर नारायण, केदारनाथ अग्रवाल, भारत भूषण अग्रवाल, सारे ही नाम महत्वपूर्ण है देखना यहाँ पर।
फिर आता है देखिए पांच प्रश्न आपको क्रमानुसार वाले, जो पीजीटी कमीशन के लिए जा रहे हैं, क्रमानुसार वाले प्रश्न देख लेना आपने ना, जैसे देव, बिहारी, मतीराम इत्यादि, इनको देख लीजिए कौन कौन सा इसमें आगे है कौन सा पीछे है, यहाँ से आपको जरूर याद रखना है। देखना ऐसा आपको क्या रखना है याद कि आपको क्रमानुसार वाले प्रश्न पूछे जाएंगे। तो देखिए ऐसा कोई आम प्रश्न नहीं पूछा गया, आम इन द सेंस कि आपको कोई ऐसी रचना नहीं पूछी गई है जो आपने कभी पढ़ी नहीं होगी। मतलब जो भी रचनाएं, देखिए देव के बारे में हम जरूर पढ़ते ही पढ़ते हैं भक्तिकाल, ये रीतिकाल में, बिहारी पढ़ना ही पड़ता है, मतीराम भी महत्वपूर्ण है, पद्माकर भी जरूरी है, ठीक है। इन सबको यहाँ पर रखा गया है सही क्रम से लगाने के लिए। तो रीतिकालीन कवि आते ही आते हैं। एक चीज याद रखना कि जो भक्तिकालीन कवि हैं उनको भी पूछा जाता है, एंड दूसरी चीज याद रखना कि आदिकालीन कुछ जो ग्रंथ हैं उनके बारे में पूछा जाता है, जैसे आपका पद्मावत हो गया या फिर आपका पृथ्वीराज रासो हो गया, हेमचंद्र की शब्द अनुशासन होगी, उनको क्रमानुसार लगाने के लिए पूछा जाता है, ये चीज ध्यान रखना। फिर यहाँ पर देखिए ये जो आपके छायावाद के या तो कवि पूछे जाते हैं या छायावाद की जो रचनाएं हैं उनको पूछा जाता है, या छायावाद के किसी एक लेखक की रचना, जैसे यहाँ पर महादेवी वर्मा की रचनाओं को रखा गया है। तो छायावाद और भक्तिकाल दो ऐसे टॉपिक हैं जो बहुत ही ज्यादा जरूरी हैं, ठीक है, उनको याद रखना है। तो दूसरा प्रश्न यहाँ पर महादेवी वर्मा की रचनाओं से था। फिर अगला जो प्रश्न है देखिए रामधारी सिंह दिनकर, आधुनिक काल के जो श्रेष्ठ श्रेष्ठ कवि हैं उनको भी क्रमानुसार लगाने को पूछा गया है। तो मतलब जो चीजें हम कहीं ना कहीं पढ़े हुए हैं, जो हमें ऐसा लगता है कि हम, देखिए ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट हैं, इन्हीं के बारे में तो पढ़ते हैं बार बार, है ना, चाहे छोटा एग्जाम देंगे बड़ा एग्जाम देंगे, इन तक हम जरूर पहुंचते हैं, चाहे वो महादेवी वर्मा हो, रामधारी सिंह दिनकर हो, है ना, या फिर आपके जो रीतिकालीन कवि रहे हों, इन्हीं को तो देखते हैं और उन्हीं की चीजें यहाँ पर पूछी भी गई हैं। तो सामान्य सी चीजें आपको यही याद रखनी है। अब देखिए यहाँ पर जो आपके उपन्यास हैं, एक बार फिर से उनसे संबंधित प्रश्न पूछा गया है, तो उपन्यासों से रिलेटेड पूछा गया है जो उनको क्रमानुसार लगाए। तो यहाँ पर भी श्रेष्ठ उपन्यास रखे हैं, जैसे त्यागपत्र जैनेन्द्र का उपन्यास है, बहुत प्रसिद्ध उपन्यास है देखना। नदी के द्वीप है देखिए ये अज्ञेय का उपन्यास है। आधा गांव जो है Rahi Masoom Raza, very very important, बहुत बार पूछा गया है, है ना। एंड तमस, तमस तो खैर वन ऑफ द बेस्ट जो उपन्यास है ये, है ना, तो ये भी आपको याद रख लेना है। ये तो इनका क्रम देखने पड़ेंगे, उपन्यासिक जो कृतियां हैं उनके बारे में भी आपको ध्यान रख लेना है। फिर इसके बाद देखिए आखिरी जो प्रश्न पूछा गया है जो क्रमानुसार, तो पांच छह प्रश्न आप देखेंगे यहाँ पर जो आपको सीक्वेंस वाइज आएंगे, और ये प्रश्न बहुत सारे स्टूडेंट जो है इनको गलत करते हैं। हर किसी को नहीं पढ़ना है देखना, हर कुछ बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं देखना है, आपको सिंपली वही चीजें देखनी है जो इंपॉर्टेंट हैं या जो हमने देखी हुई है कहीं। तो यहाँ पर ये पूछ रहे हैं कि जो हिंदी कविता है उसका जो विकासात्मक समझ के साथ काव्य की जो विशेषताएं रही हैं उनको सही क्रम में बताया है। तो ये मैंने पहले भी आपको बता दिया। सबसे पहले देखिए मध्यकालीन और आधुनिकता का द्वंद्व, ये सबसे पहले ही होगा, मध्यकाल पहले आ जाएगा, आधुनिकता जो संक्रांति काल रहा बीच में। अब संक्रांति काल कब से कब तक था आप देखेंगे, जो रीति काल और आधुनिक काल के बीच का समय माना जाता है लगभग 1643 से लेकर के आपका सॉरी हाँ सोलह सौ तैंतालीस से लेकर के अठारह सौ तैंतालीस तक का रहा आपका रीतिकाल। अब 1843 से लेकर के अठारह सौ सड़सठ तक का जो समय रहा वो रहा संक्रांति काल, ठीक है। मतलब उसमें कोई भी ऐसा एकदम से नया काल नहीं आया, जैसे हम भक्ति रीति से भक्ति की ओर गए ना, सॉरी भक्ति से रीति की ओर गए एकदम से, लेकिन रीति से आधुनिक काल तक पहुंचने में हमें बहुत ज्यादा टाइम लग गया, इसलिए इसको कहते हैं कि वहां पर एक द्वंद्व था, ठीक है, दोनों चीजों में। बहुत सारे लोग जो है वो पीछे वाली जो पीढ़ी थी या यूं कहें प्राचीन जो सामंती व्यवस्था थी उसमें जकड़े रहना चाहते थे, लेकिन यहाँ पर जो है राजनीतिक जो आ, क्या हो गया था, आ, एक बदलाव हो गया था अंग्रेजों के खिलाफ वाला, ठीक है। तो दो धड़ों में जब बंट गया तो वहां पर आपसी संघर्ष, आपसी जो द्वंद्व रहा उसको ही संक्रांति काल कहा गया कहा गया और वही उसकी विशेषता भी आएगी। फिर उसके बाद आया आपका इतिवृत्तात्मकता, तो ये हम सब लोग जानते हैं, बहुत बार ये प्रश्न पूछा गया देखना कि किस युग की विशेषता जो है इतिवृत्तात्मकता है, ये आपको याद रखना है, द्विवेदी युग की विशेषता रही है। इतिवृत्तात्मकता का मतलब आपको सिंपल याद रखना है वर्णनात्मकता, या इसको हम प्रबंधात्मकता भी कहते हैं, या मतलब कोई पहले घटना घट गई है उस घटना का हम फिर से वर्णन करते हैं। इस तरीके की रचनाएं यहाँ पर ज्यादा रची गई हैं, खासकर मैथिली शरण गुप्त के द्वारा, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। इनके बारे में हम आगे हर एक टॉपिक के बारे में देखेंगे एक एक चीज करके, लेकिन तब तक आपको ऐसे ही यहाँ पर मोटे मोटे तौर पर इनको ध्यान रख लेना है। फिर है प्रेम जनित सूक्ष्म भावों की अभिव्यक्ति, तो ये कहाँ पर रहेगा, ये रहेगा आपका जो छायावाद रहेगा उसके अंतर्गत। फिर उसके बाद आता है शोषण के विरुद्ध जो संघर्ष, यही था हमारा प्रगतिवाद के अंतर्गत। इसके बाद आप लिख सकते हैं व्यक्ति को महत्व, जो आपका किसमें आएगा, जो आपका प्रगति ये प्रयोगवाद में आएगा। यहां पर इसके बाद आप लिख सकते हैं समस्या पूर्ति, किसमें, भारतेंदु युग में, ठीक है, याद रखना है ये वाला। ओके, इस तरीके से ये क्रम रखा गया है और ये बहुत अच्छा प्रश्न है और इंपॉर्टेंट प्रश्न है, देखना ये वाला, इसको आपने जरूर याद रखना है। ऐसे प्रश्न भी आपको हो सकते हैं, पूछे जाएंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद क्या था। हाँ, इसके बाद थोड़ा सा आपको एचपी जीके था, उसको आपने खुद भी देख लेना है। मेरा जीके इतना ज्यादा सही नहीं है, आप देखना इसको, है ना। देखिए जैसे पूछा गया है कौन सा दर्रा लाहौल स्पीति को जोड़ता है, वैसे इसमें टिक जो किए हुए हैं वो ठीक ही है, उनको आपने देख लेना है। खासकर जो है ऐसे ही रहेंगे आंसर, ठीक है। इनको आप देखिए खुद से, हम देखेंगे लिटरेचर वाला भी, क्योंकि हमारा जो मेन काम है वो है लिटरेचर को देखना। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास, साहित्य इतिहास लेखन, जो हमारा दूसरा टॉपिक आने वाला है, ठीक है। वहां से प्रश्न, सर्वप्रथम किसकी भूमिका के रूप में प्रकाशित हुआ था, तो हिंदी शब्द सागर की भूमिका के तौर पर उसको लिखा गया था। बहुत ही जरूरी है देखना हिंदी साहित्य का विकास शीर्षक से, ये भी याद रखना है आपको। तो हिंदी साहित्य का जो इतिहास था ये पहले किस नाम से लिखा गया था, हिंदी साहित्य का विकास शीर्षक से, हिंदी शब्द सागर की भूमिका में। इसको आगे पढ़ेंगे, याद रख लेना। साहित्य पर जनता की चित्रवृत्ति का संचित प्रतिबिंब, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कथन, हमेशा पूछे जाने वाला कथन, ठीक है।
फिर यहाँ पर देखिए भाषा वाला पोर्शन, इसमें हम पहुंचे नहीं अभी। कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में है, तो जरूर सूची में सम्मिलित नहीं है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि भोजपुरी। ये प्रश्न आता ही आता है, देखना आठवीं अनुसूची में या तो कौन सी शामिल है या कौन सी शामिल नहीं है, ऐसा प्रश्न आपको जरूर पूछा जाता है। ये प्रश्न आपको ध्यान में रखना ही रखना है। ओके, इसको याद रखिए। तो संवैधानिक स्थिति अभी हमने भाषा की देखी नहीं, क्योंकि हम अभी हिंदी की उत्पत्ति के बारे में ही पढ़ रहे हैं। जब हिंदी की संवैधानिक स्थिति आएगी तो वहां पर ये सारे प्रश्न हमारे क्लियर हो जाएंगे। फिर आता है यहाँ पर देखिए जो आपका ध वर्ण है उसका उच्चारण स्थान, त वर्ग का जो भी आता है वो दंत होता है, ये हम सब लोग जानते हैं। औरत, देखिए मैंने पहले भी कहा था कि हिंदी के ऊपर किसका प्रभाव रहा, अरबी और फारसी का, तो यहाँ पर जो है अरबी का ये शब्द रहा है, ठीक है। ज्यादातर जो है हमारी हिंदी में किसके शब्द मिलेंगे, अरबी और फारसी के ही शब्द मिलेंगे, इसलिए आपको ऐसा प्रश्न जरूर पूछा जाएगा, इसको भी आपको ध्यान रखना है। अब चाहे आप इसको भाषा के अंतर्गत पढ़ लीजिए या फिर आप जो है व्याकरण के अंतर्गत इसको पढ़ लीजिए कि जब शब्द भेद के बारे में पढ़ेंगे वहां पर भी आप याद रख सकते हैं। लेकिन मेरे अनुसार अगर अभी याद रखेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि अभी हम भाषा वाला पोर्शन ही देख रहे हैं कि हिंदी को आम फहम भी आ गया किसने कहा, हिंदी को खास पसंद भी आ गया किसने कहा, हिंदी को ये भी आ गया कि हिंदी को जो है साहिबाना या पादरियाना किसने कहा था बीच में, ये भी आपको याद रखना है जब वो उस दौर से गुजरी, ठीक है। ऐसे करके आपको कुछ कुछ चीजें याद रख लेनी है। फिर यहाँ पर लिखा है देखिए एक या अधिक अक्षरों से बनी हुई स्वतंत्र सार्थक ध्वनियां, ये हम सब लोग जानते हैं, उसको हम शब्द कहते हैं। एंड ये भी हमने अभी कर लिया था जब हम भाषा के विकास क्रम की बात कर रहे थे, तो शब्द वर्ण से लेकर के शब्द से लेकर के पद, हर चीज हमने देख ली है देखना, ठीक है। देखिए मैंने पहले भी कहा था कि भाषा से आपको जरूर प्रश्न बनेगा, उसको याद रख लीजिए। अब इसको आप व्याकरण के अंतर्गत भी ले सकते हैं, भाषा के अंतर्गत भी ले सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है वस्तुओं के विषय में विधान करने वाले शब्द को क्या कहा जाता है, तो वो रहती है क्रिया, सिंपल सी बात याद रखनी है। एंड नेक्स्ट आता है जिस समास में दूसरा शब्द प्रधान रहता है। देखिए समासों के बारे में सीधा सा पूछा गया है, उसकी पहचान से संबंधित, ऐसा नहीं है आपको कोई शब्द दिया गया है फिर पूछा गया है कि इसमें कौन सा समास है। तो दोनों तरीके से प्रश्न बन रहे हैं आजकल देखना, या तो आपको शब्द दिया जाएगा या फिर पूछा जाएगा कि किसी आपके समास की पहचान क्या है, ठीक है। दोनों चीजें याद रखनी है, तो तत्पुरुष हो जाएगा। न किस वर्ग का व्यंजन है, तो ये त वर्ग का अंतिम व्यंजन आता है, त थ द ध न, ये याद रख लीजिए। नेक्स्ट आता देखिए कौन सी उपभाषा, फिर भाषा से संबंधित एक प्रश्न। मैंने आपको पहले भी कहा था जब हमने स्टार्ट किया था कि पांच से सात प्रश्न तो भाषा से बनते ही बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर रखे हैं देखिए कितने सारे हमने भाषा से संबंधित ही देख लिए, और ये हम चीजें करने वाले हैं, कुछ हमने कर भी ली हैं। निम्नलिखित में से कौन सी उपभाषा जो राजस्थानी हिंदी की नहीं है, तो ये थी मगही, ये किसके अंतर्गत आती है, आपकी बिहारी हिंदी के अंतर्गत आती है। बुंदेली हिंदी किस बोली की है, तो यहाँ पर फिर से आ गया हिंदी से संबंधित, तो ये आपका पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। कितने वर्षों के हिंदी साहित्य के इतिहास को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने चार कालों में विभक्त किया है, तो आपको याद रखना है 900 वर्षों को, क्योंकि 1050 से लेकर के उन्नीस सौ चौरासी विक्रमी संवत तक, तो 10 9 कितना हो गया, 19 हो गया। इस तरीके से आप इसको याद रखते हैं।
आसानी से प्रश्न हो जाएगा। तो साहित्य इतिहास लेखन से एक और प्रश्न यहाँ पर, तीन प्रश्न हमने साहित्य इतिहास से देख लिए। देखिए, पद्मावती समय किस रचना का अंश है? तो ये पृथ्वीराज रासो का एक समय है। देखना यहाँ पर एक प्रश्न पूछा ये भी जाता है कि पृथ्वीराज रासो में जो खंड हैं या जो सर्ग हैं उनको क्या नाम दिया गया है? समय शीर्षक दिया गया है, ये भी आप याद रखेंगे। तो आदिकाल की रचना भी यहाँ पर आ गई, ठीक है। आदिकाल की दूसरी रचना देखिए, जागनिक के आल्हा वीर गीत किस ऋतु में गाए जाते हैं? वर्षा ऋतु में। सिंपल सी बात, आल्हा खंड कहाँ पर गाया जाता है? उत्तर प्रदेश में गाया जाता है। सिंपल सा प्रश्न है ये वाला भी। वसंत ऋतु में अगर होता तो यहाँ पर वसंत ऋतु में गाया जाता है फागु काव्य, ठीक है, वो भी ध्यान रखना है। आदिकाल से एक और रचना है देखिए, कुमारपाल प्रतिबोध, गद्य पद्य संस्कृत प्राकृत काव्य के लेखक, तो ये हैं सोमप्रभ सूरी। अब देखिए आपको यहाँ से इस प्रश्न से ही कितने प्रश्न बन गए खुद ब खुद। पहली चीज तो पहला प्रश्न देखिए कि ये सोमप्रभ सूरी की रचना रही है कुमारपाल प्रतिबोध। हेमचंद्र की थी कुमारपाल चरित, ठीक है, ऐसी ही रचना है। ओके, ये तो अंतर पता होना चाहिए। फिर यहाँ पर आपको याद रखना है, देखना गद्य पद्यमयी संस्कृत और प्राकृत। प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है कि यह गद्य और पद्य में मिश्रित है तो चंपू काव्य के अंतर्गत इसको हम गिन सकते हैं। दूसरी तरफ याद रखना है कि ये क्या है, संस्कृत और प्राकृत दोनों भाषाओं का इसमें मेल रहा है, ये भी याद रखना है, ठीक है। एंड जैनाचार्य मेरुतुंग जो भी आपके जैन आचार्य रहे हैं, प्रबंध चिंतामणि थी, विद्याधर की एकावली इनकी रचना रही है। तो ये कुछ एक इंपॉर्टेंट रचनाकार हैं, इनको आपने ध्यान रख लेना है। आदिकाल के अंतर्गत आने वाले लेखक हैं, बहुत ही प्रसिद्ध हैं। सिंपल सा प्रश्न है देखना, यहाँ पर भी मुश्किल नहीं है। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, गीतावली की एक रचना, सॉरी गीतावली की रचना गोस्वामी ने सूरदास जी के अनुकरण पर की थी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, शुक्ल की पंक्तियां बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण हैं, इसीलिए मैंने आपको कहा है आपके काम की जो पंक्तियां हैं वो सारी की सारी हमें गोविंद पांडे और सरस्वती पांडे वाली में दी हैं। अगर आप आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास नहीं भी खरीद सकते हैं तो उस बुक में शुक्ल की बहुत सारी पंक्तियां आपको मिल जाएंगी, उन्हीं से ही हमारा काम जो है निकल जाता है। डॉक्टर नगेंद्र का साहित्य इतिहास अगर आप ले सकते हैं तो उसको आप अपने पास जरूर रखें, वो इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन उसको भी लेने की जरूरत मैं समझता हूं इस एग्जाम के लिए फिलहाल उतनी ज्यादा नहीं है, ठीक है। हाँ, अगर क्लासेस नहीं लगवानी है, खुद से पढ़ना है तो फिर ले लीजिए, है ना, तो ले लीजिए। फिर फिर आता है इसके बाद अष्टछाप के किस कवि, अष्टछाप के जो कवि थे किस दार्शनिक मत को मानने वाले थे, तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रखना है कि ये थे शुद्धाद्वैतवाद। तो भक्ति काल के अंतर्गत मैंने पहले भी कहा था कि वहां पर संप्रदाय बड़े इंपॉर्टेंट है और उन संप्रदाय के जो सिद्धांत हैं वो इंपॉर्टेंट है, वहां से ये प्रश्न रखा गया। देखना, रास पंचाध्यायी नंददास, नंददास की रचना जरूर पूछी जाती है हर एक एग्जाम में। नंददास या रास पंचाध्यायी या भंवर गीत या अनेकार्थ मंजरी या रस मंजरी या रूप मंजरी, है ना, इस तरीके के विरह मंजरी, ये रचना इनकी बनती ही बनती है, पूछ लेते हैं इनसे। देखना, मीराबाई की उपासना किस प्रकार की थी, तो माधुर्य भाव की उपासना मीराबाई की, ये प्रश्न भी बहुत कॉमन सा प्रश्न है। अमीय हलाहल मद भरे सेत सामरथ नार, बहुत अच्छी पंक्ति है ये, रसलीन की पंक्ति है। यहाँ पर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, जो आपके रीतिबद्ध काव्य धारा के कवि रहे हैं रसलीन, जिनका पूरा नाम था सैयद गुलाम नबी।
फिर यहाँ पर था अगला जो प्रश्न है, देखिए, विराग उत्पन्न होकर वृंदावन जाकर घनानंद किस संप्रदाय में वैष्णव हो गए थे? तो ये याद रखना है आपको, निम्बारक संप्रदाय में ये दीक्षित हो गए थे। और यहाँ प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि जो जब इनको वहां से देश निकाला दे दिया गया था तो ये कहाँ चले गए थे? तो ये वृंदावन चले गए थे, ये भी ध्यान रखना है। एंड नादिर शाह के आक्रमण के दौरान इनका, इनकी मृत्यु भी हुई थी। इनके गुरु कौन थे? मतलब घनानंद जो इंपॉर्टेंट नाम है उसका सामान्य परिचय, इसका जो इसके बारे में जो दूसरी चीजें, इसकी रचनाएं जैसे इश्कलता वगैरह वगैरह रही हैं, उनके बारे में जरूर पूछा जाता है, देखना, वो ध्यान रखना है आपको। फिर आपका सूफी प्रेमाख्यानक काव्य से एक और प्रश्न पूछा गया, देखिए आदिकाल से बहुत ज्यादा प्रश्न है यहाँ पर देखना। तो यहाँ पर पूछा गया है मनोहर किस सूफी काव्य कथा का जो है नायक रहा है? तो मधुमालती, क्योंकि सूफी प्रेमाख्यानक जो काव्य है वो नायिका प्रधान काव्य है, नायिका तो पूछी नहीं जाएगी, लेकिन जो अन्य है मतलब जो उनकी उनके राजकुमार हैं उनके बारे में ही प्रश्न यहाँ पर ज्यादा बनता है, वो याद रखिए। फिर अगला प्रश्न है देखिए, अजगर करे ना चाकरी, भक्ति काल से पूछा गया है ये वाला प्रश्न, ठीक है, याद रखना है। खेती न किसान को, भिखारी को न भीख बलि, तुलसीदास, ये कविता बलि की पंक्तियां हैं, ठीक है, इसको याद रख लीजिए। कर्म जोग पुण्य ज्ञान उपासना सभी भ्रम भरमायो, ये वाली पंक्ति जो है उपयुक्त जो लीला तत्व जानने का आत्मसाक्ष्य किस कवि को बताया है, तो यहाँ पर याद रखना है कि यहाँ पर जो आपके ये थे सूरदास, ठीक है, उसकी ये पंक्तियां रहेंगी। फिर था खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य, तो खड़ी बोली का पहला महाकाव्य ये सब लोग हम जानते हैं, प्रिय प्रवास था, सिंपल सा प्रश्न है, यहाँ से भी प्रश्न बनता है। आधुनिक काल में भारतेंदु, द्विवेदी और जो आपका छायावाद युग रहे हैं, इनके जो श्रेष्ठ श्रेष्ठ चीजें हैं वहां से आपको जरूर पता होनी चाहिए। जैसे प्रिय प्रवास हो गया, साकेत हो गया, कामायनी हो गया, ये बड़ी इंपॉर्टेंट रचना है। लोकायतन हो गई है ना, राम की शक्ति पूजा हो गई, उसके बारे में पूछा जाता है, उर्वशी के बारे में पूछा जाता है, रश्मि रति पूछी जाती है, देखना, उन सबसे आपको थोड़ा थोड़ा जरूर ध्यान रखना है। जयद्रथ वध वगैरह जो मैथिली शरण गुप्त की रही है, भारत भारती के बारे में प्रश्न बनता है। निम्नलिखित में से कौन सा नाटक जो है लाला श्रीनिवास नाटक से एक और प्रश्न पूछा गया है, देखना, जैसे दमयंती स्वयंवर था, हम कौन थे, क्या हो गए हैं और क्या होंगे अभी, मैथिली शरण गुप्त, भारत भारती की प्रसिद्ध पंक्तियां याद रख लेनी है। और यहीं से याद हो जाता है कि भारत भारती में जो है कितने खंडों में उसको विभक्त किया गया है, तीन खंडों में। हम कौन थे, अतीत खंड, क्या हो गए हैं, वर्तमान खंड, और क्या होंगे अभी, भविष्यत खंड। आपका प्रश्न यहीं से निकल जाएगा कि इसमें क्या चीज रही है, भारत भारती में कितने खंडों में विभक्त किया गया है, तीन खंडों में। इसी पंक्ति से याद रखना है आपको, देखना इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न भी। फिर आता है निम्नलिखित में से कौन सी काव्य रचना स्त्री जीवन की विडंबना को चित्रित करती है? प्रलय की छाया, ये आपका किसकी रचना रही है? ये रही है जयशंकर प्रसाद की रचना। और किस प्रकार की है? लंबी कविता है। तो जयशंकर प्रसाद की जितनी भी यहाँ पर कविताएं हैं ये सारी की सारी क्या है? लंबी कविताएं हैं। ये प्रश्न आप यहीं से खुद ही बना लीजिए।
कि जयशंकर प्रसाद की प्रसिद्ध लंबी कविताएं कौन कौन सी हैं, तो ये चारों का नाम आपको याद रख लेना है। निम्नलिखित में से निराला की कौन सी काव्य रचना जो है प्रगतिवादी विचार दर्शन से प्रभावित है, ये हम सब लोग जानते हैं, राम की शक्ति पूजा, और बहुत ही श्रेष्ठ ये पंक्ति, ये कविता इनकी रही है एंड लंबी कविता है इनकी ये वाली भी। और इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि कुकुरमुत्ता इनका एक काव्य संग्रह भी है और साथ ही साथ इसमें कविता आती है अबे सुन बे गुलाब वाली, वो बड़ी महत्वपूर्ण है देखना, उसको याद रख लीजिए। तुलसीदास इनका प्रबंध काव्य है। सरोज स्मृति हम सब लोग जाते हैं, जानते हैं ये किस तरीके का है, ये इनका शोक गीत है, हिंदी का प्रथम शोक गीत प्रसिद्ध जो रहा। राम की शक्ति पूजा आधुनिक काल की सर्वश्रेष्ठ जो है लंबी कविता, ये भी याद रखनी है आपको। चलिए, और राम की शक्ति से पूजा से ये प्रश्न भी बनता है कि यह किसकी पृष्ठभूमि पर लिखी गई है। यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना है कि ये जो कृतिवासी रामायण है बांग्ला में, उसकी पृष्ठभूमि पर आधारित ये रचना रही है। मैं बचपन को बुला रही थी, बोल उठी बिटिया मेरी, नंदवन सी फूल उठी यह छोटी सी कुटिया मेरी, सुभद्रा कुमारी चौहान की प्रसिद्ध पंक्तियां। देखिए सुभद्रा कुमारी चौहान से संबंधित पंक्तियां भी पूछी जाती हैं और इनकी जो झांसी की रानी कविता है उससे भी प्रश्न रहता है, ठीक है। जो आपका मतलब यहाँ से सिंपल से साफ है कि जो राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्य धारा के कवि हैं उनको भी याद रखना है। ओके, फिर आता है मिथक के संबंध में निम्नलिखित में से, जैसे मिथक, बिंब, प्रतीक, शब्द शक्तियां, ये आपको जरूर याद रखनी होती हैं, इनको भी आप एक बार जरूर देखें। इनको हम साहित्य शास्त्र के अंतर्गत ही कवर करते हैं वैसे, तो वहां पर इनके बारे में जानेंगे देखना, ठीक है। तो मिथक अतीत से आने अगले क्रम जो अलग करने का उपक्रम। फिर है सामूहिक अवचेतन सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे, तो ये थे युंग, ठीक है। सामूहिक अवचेतन सिद्धांत, जैसे फ्राइड है देखना, मनोविश्लेषण वगैरह वगैरह, कार्ल मार्क्स मनोविज्ञान का रहा, आई रिचर्ड्स जो मूल्य का सिद्धांत रहा। पाश्चात्य काव्यशास्त्र का एक और प्रश्न यहाँ पर रखा गया है, याद रखना इस चीज को भी आपको। अपने साहित्यकार साथियों के संस्मरणात्मक रेखाचित्र महादेवी वर्मा ने अपनी किस पुस्तक में लिखा था, तो ये थे पथ के साथी, ठीक है। मेरा परिवार में जो पक्षियों पशुओं के जीवन से संबंधित था उसको याद रखना है आपको, है ना, वहां से प्रश्न। तो यहाँ पर देखिए रेखा चित्र से संबंधित प्रश्न, जो गद्य की गौण विधाएं हैं। दूसरी विधा आत्मकथा हमने पहले देख ली थी, गौण विधा जो यहाँ पर संस्मरणात्मक रही ये वाली दूसरी, एंड बीच में एक दो प्रश्न और भी थे शायद। फिर यहाँ पर गीति नाट्य, देखिए नाटक के अंतर्गत आता है आपका तीन चीजें, एक तो नाटक सीधा, एक एकांकी नाटक और एक तीसरा आता है गीति नाटक। गीति नाटक को हम गीति काव्य के अंतर्गत भी रखते हैं या इसको हम काव्य नाटक की श्रेणी में भी गिनते हैं, लेकिन आप इसको ज्यादातर टाइम में क्या रखेंगे, नाटक से संबंधित ही। तो नाटक का अगर क्लासिफिकेशन आप भी कर लेंगे तो ये अच्छी बात हो जाएगी, आपको फ्यूचर में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। तो गीति नाट्य यहाँ पर पूछा गया है सुमित्रा नंदन पंत का शिल्पी, ठीक है। अग्निलीख जो भारत भूषण अग्रवाल था, एक कंठ विषपाई दुष्यंत कुमार की होगी, मत्स्यगंधा, मत्स्यगंधा इसका भी मुझे ध्यान नहीं है, चलिए वो देख लेंगे आगे हम। उत्तर प्रियदर्शी ये सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का, ये भी गीति नाट्य ही है। तो गीति नाट्य से देखिए दो प्रश्न पूछे गए हैं, इनको याद रख लीजिए।
यहाँ पर पूछा है शब्द की जिस शक्ति, अब देखिए पहले ऊपर था आपका किससे, मिथक से, यहाँ है शब्द शक्ति से। पहले ही बता दिया था मैंने कि शब्द शक्तियां भी जरूरी हैं, ये साहित्य शास्त्र वाले पोर्शन में देखेंगे, या पाश्चात्य काव्य शास्त्र में जब हम प्रतीकवाद देखते हैं, बिंबवाद देखते हैं, उसमें भी आपका ये मिथक, बिंब वगैरह सारी चीजें उसमें ही आती हैं, कल्पना आता है उसमें, फैंटेसी उसमें आ जाती है, ठीक है, वो भी आपको याद रखना है, वहां से भी प्रश्न बनेगा। ओके, फिर आता है यहाँ पर देखिए एक ही शब्द शक्ति के अनेक बार प्रयुक्त हों, उसमें आप सब लोग तो था ही नहीं प्रश्न, ये सिंपल सा है, इसको आप खुद देख लेना। फिर यहाँ पर आता है शब्दार्थों सहितो काव्यम साहित्य शास्त्र, भारतीय काव्य शास्त्र से दो प्रश्न रखे गए हैं, तो सिंपल सी पंक्ति है, हर बार पूछी जाती है। आचार्य भामह और विभावानुभाव संयोगादर्श निष्पत्ति, ये आचार्य, ये प्रश्न क्या पूछे गए हैं, जो भरत के इस रस सूत्र की प्रथम व्याख्या तो सबसे पहले की थी भट्ट लोल्लट ने, क्या कहकर की थी, उत्पत्तिवाद। फिर भट्ट लोल्लट के बाद शंकुक ने की अनुमितिवाद, उसके बाद भट्टनायक ने की भुक्तिवाद शीर्षक से, और अभिनव गुप्त ने इसको क्या कहा, अभिव्यक्तिवाद कहा। इस तरीके से आप देखेंगे कि ये जो भरत मुनि का रससूत्र था, कई बार ऐसा प्रश्न पूछा जाता है डायरेक्ट क्वेश्चन कि ये रस सूत्र जो है वो किसने प्रदान किया था, तो याद रखना है भरत मुनि ने किया था। और रस संप्रदाय जो सब संप्रदायों में से सबसे प्राचीन संप्रदाय माना जाता है भारतीय काव्य शास्त्र में। और क्यों जो है इन संप्रदायों का प्रवर्तन हुआ, तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रखना है कि काव्य की आत्मा का जब सवाल उठा तब जो है भारतीय काव्य शास्त्र में छह संप्रदायों का प्रवर्तन हुआ। सबसे पहले उसमें कौन सा आया, रस संप्रदाय आया, दूसरे नंबर पर अलंकार आया, तीसरे नंबर पर रीति आया, चौथे नंबर पर ध्वनि, पांचवें नंबर पर वक्रोक्ति और छठे नंबर पर औचित्य संप्रदाय। किसी ने माना कि रस जो है काव्य की आत्मा है, किसी ने रीति को माना, किसी ने जो आपका अलंकार को माना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है देखना रस वाला पोर्शन, वहां से जरूर प्रश्न बनता है, चाहे वो रस के भेद हो गए जैसे विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भाव, यहाँ से भी प्रश्न बनता है, हालांकि इसमें नहीं पूछा गया है लेकिन वो प्रश्न एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है, उससे प्रश्न बनने की संभावना रहती ही रहती है। फिर आपके जो स्थायी भाव आते हैं कि प्रत्येक रस से संबंधित एक स्थायी भाव रहता है, वो वाला प्रश्न भी जरूरी है। फिर इस रस सूत्र की बात आती है कि किसने रस सूत्र दिया, इस रस सूत्र के चार व्याख्याकार हुए हैं, इन चारों व्याख्याकारों को क्रमानुसार लगाने के लिए पूछा जाता है। ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये वाला भी आपको ध्यान रख लेना है। तो यहाँ पर कुल मिला के आप देखेंगे हमने जो शुरुआत से हिंदी भाषा से रिलेटेड दूसरा हमने कहाँ तक देखा, बिल्कुल आपके गौण विधाओं तक, हर एक टॉपिक से आपको एक दो दो या कईयों से आपको ज्यादा टॉपिक मिलेंगे जो ज्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, इतने प्रश्न यहाँ पर रखे गए हैं। और इस तरीके से आपके लगभग लगभग 65 के आसपास तक ये प्रश्न हैं। और टोटल अभी आगे वाले एग्जाम के लिए आपको लगभग 80 या 85 क्वेश्चन जो हैं वो जरूर याद रखने हैं, जिनके बारे में आपको पूछा जा सकता है साहित्य और व्याकरण से। ठीक है, तो ये बहुत आसान सा पेपर था, इतना ज्यादा मुश्किल ये नहीं था, लेकिन इससे बहुत ज्यादा मुश्किल भी नहीं हो सकता और इतना आसान भी नहीं हो सकता आपका पेपर। तो आपको ये चलना है कि इस एग्जाम को या इस पेपर को देख के आपको ऐसे रखना है कि इससे थोड़ा सा टफ और ना बहुत ही ज्यादा टफ भी नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है तो थोड़ा सा बराबर बैलेंस जैसा पेपर होगा आपका, ठीक है। तो वही चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी होंगी। I hope कि आप सब लोगों ने क्वेश्चन पेपर का जो नेचर है वो समझ लिया होगा कि हर एक टॉपिक जो है वो कितना जरूरी है। अब इसके बाद के जो पेपर होंगे देखना, जो I think 21 में हुआ था एक लास्ट टाइम या कब हुआ था, वो आप देखेंगे तो वो थोड़ा सा इसमें आपको उसमें आ, थोड़ा सा डिटेल तरीके से मिलेगा, या यूं कहें कि थोड़ी सी बारीकी से बारीकियां पूछी जाएंगी। तो वैसे हम डिटेल तरीके से ही पढ़ रहे हैं। इस एग्जाम को देखें तो ये मुझे लगता है कि अगर जिन लोगों ने हमारे साथ एल टी टेट की परीक्षा में जो की तैयारियां की थी, मैक्सिमम स्टूडेंट जो है इस एग्जाम को उनमें से बहुत सारे लोग जो है वो आ, मतलब ऐसे ही चलते चलते उसको दे सकते थे। तो I hope कि आपने समझा होगा और कुछ नई चीजें जानी होंगी आज के इस लेक्चर से। समझ आ गई बात सबको, या फिर अभी भी किसी का डाउट है कि कैसा पेपर आता है? I think सब लोगों ने पेपर देख लिया और इसकी पीडीएफ आपके पास ही रहेगी, इसको आप साथ साथ में देखते रहना। ओके, अब आप कहिए किसी ने कुछ कहना है तो फिर आप कह सकते हैं पेपर के बारे में या फिर तैयारियों के बारे में कि अभी तीन जो हमारे पांच लेक्चर इससे पहले हो गए हैं, है ना, चार हमने क्लासेस लगवाई हैं, पांचों हमारा इंट्रोडक्शन सेशन था, उसमें अगर आपको कुछ फॉर्मेलिटीज लगी हों या फिर ऐसा लगा हो कि कोई चीज आपको नहीं बताई है अच्छे से, तो फिर आप बता सकते हैं। एंड uh, किसी ने अगर डेमो के तौर पर क्लासेस देखनी थी तो वो भी बताएं अपना रिव्यू वगैरह, अगर क्लास में है कोई जिन्होंने ये कहा था कि हमने डेमो क्लासेस देखनी है, एंड uh, तब भी आप अपना राय जो है वो रख सकते हैं। ऑल ओके है या फिर गड़बड़ है?
नॉर्मल सा पेपर लग रहा है।
हम्म, कैसा पेपर लग रहा है?
ठीक लग रहा है सर, ऐसा लग रहा है कि मतलब मैक्सिमम चीजें आती है।
हाँ, बस ऐसा जब लग जाए तो समझ लीजिए कि एग्जाम आपका अच्छा होने वाला है, ऐसा लगना चाहिए वैसे सबको।
हाँ जी सर।
चलिए, तो किसी और का कुछ है बातचीत करना चाह रहे हैं तो आप कह सकते हैं। जतिन, पूनम कह रहे हैं कि डेमो क्लासेस देखनी है, तो हमने डेमो के तौर पर ही तो रखा है इनको कि चार पांच क्लासेस आप देख लीजिए, अगर कंटिन्यू करना है तो ठीक है, नहीं करना है तो फिर आपकी इच्छा है। डेमो कोई अलग से नहीं बनाया मैंने, और ना मैं उसमें बिलीव करता हूँ कि आपको डेमो के लिए तीन चार क्लासेस अच्छी से बना के रख दी फिर बाद में वही चीजें, है ना, तो ऐसा तो नहीं है। जो भी आपके पास अभी चार पांच लेक्चर आपने देखे वही है हम मेरे लिए डेमो के तौर पर आपके लिए, है ना। तो अब अगर किसी ने कंटिन्यू करना है तो वो लोग मुझे बता दें, और जिन्होंने अभी तक फीस नहीं की है और नहीं करना चाह रहे हैं वो वैसे तो बता दें, नहीं तो फिर इसके बाद अब हम अपनी तैयारियों को अच्छे तरीके से उन्हीं लोगों के साथ करेंगे जिन लोगों ने अपना <coughs> अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको सही तरीके से समझा है। हाँ, किसी किसी को दिक्कत हो सकती है तो उन्होंने फोनिकली जो है बात कर ली थी कि वो कुछ टाइम ठहर के देंगे, वो एक चीज होने वाली है, पर अगर ऐसा चाह रहे हैं तो फिर मुश्किल है, है ना। तो इतना ही है, नहीं तो फिर मैं फीस में ही रह जाऊंगा। इतने लोगों से फीस कलेक्ट करते करते, एक एक को मैसेज करते करते तो थक जाना है मैंने। अब तो टाइम यही रहेगा, अब कोई भी वहां पर टाइमिंग चेंज करने वाली बात नहीं करेगा। देखना दूसरे वाले जो बैच के स्टूडेंट हैं उनसे मैंने ऑलरेडी अभी उनको भी कन्विंस करना पड़ेगा कि उनको भी थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी शाम को नौ बजे, तो वो सुबह अभी दस से ग्यारह की है उनकी क्लास बड़ी मुश्किल से। पर उसमें भी कुछ लोग कह रहे हैं कि सर हम तो नौ से दस ही लगा रहे थे, हमारा ठीक चल रहा था, पर यहाँ पर ज़्यादा स्टूडेंट थे इसलिए मैंने सोचा कि ज़्यादा जो लोग हैं वो वहाँ पर होने चाहिए। आज जैसे कि पचास इक्यावन तक पहुँच गई थी संख्या यहाँ पर, पर बहुत सारे लोग जो हैं बाद में निकल भी गए। I think कईयों को नींद भी लगी होगी, है ना। तो कल से माइंडसेट के साथ रहिए। अब अब जो है इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होंगे देखना, नहीं तो टाइम ही चेंज करते रहेंगे हम, ठीक है। तो शाम वाली क्लास में मुझे लग रहा है कि ठीक है, सुबह वाली क्लास में आज सिर्फ पच्चीस लोग ही पहुंचे थे, पच्चीस छब्बीस लोग, तो ऐसे ही चलता रहेगा। अभी जो है नौ से दस ठीक है, शाम वो शाम को सारे लोग फ्री भी हो जाते हैं, तो यही टाइम रहेगा, अब चेंज नहीं होगा देखना। हम्म
ओके सर.
हाँ जी।
ठीक है सर।
हम्म।
Okay sir.
Okay sir.
चलिए तो ठीक है फिर, अगर किसी ने कुछ और चीज कहनी है टाइमिंग के अलावा तो वो कह सकते हैं, बट टाइमिंग को लेकर के अब कोई ना कहें, ठीक है। तो ऐसे ऐसी बात है।
सर थोड़ा स्लोली बोलिए जरा।
सर।
अच्छा स्लोली स्लोली, ठीक है ठीक है,
हाँ जी सर।
चलिए ठीक है। हाँ तो फिर दो घंटे की क्लास लगानी पड़ेगी। वैसे भी कुछ लोग बोल रहे हैं कि बहुत कम चीजें, मैं बोला एक घंटे एक घंटा कम है, पर मुझे लगता है अगर मेरे साथ क्लास लगा रहे हैं, जो चीजें आप दूसरी क्लास में तीन क्लासेस में पढ़ेंगे कहीं दूसरी जगह, वो चीजें मैं आपको एक क्लास में ही बता देता हूँ। एंड ऐसा भी नहीं है कि मैं आपको बहुत ही ज्यादा तेजी से बता रहा हूँ, बहुत आराम आराम से भी ऐसे चल रहा है जो भी काम है। हाँ बोलने में थोड़ा सा ये हो सकता है कि आपको जो है बहुत ज्यादा मैं तेज लगूं, तो कोई बात नहीं, मैं कोशिश बोलता तो मैं हमेशा हूँ कि मैं कोशिश करूंगा, पर मैं स्लो अगर बोलूंगा तो मुझे लगता है कि मैं भूल रहा हूँ चीजों को। चलिए कोशिश करता हूँ अच्छा हो जाए, और आप भी थोड़ा सा अपना माइंड जो है ऐसा बना के चलें कि आपको इस स्पीड को, इस रिदम को पकड़ना है। अगर आप ये चीज पकड़ लेंगे तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ठीक हो जाएगा।
ठीक है सर। ठीक है सर।
हम्म, हम्म चलिए ठीक है फिर।
Excuse me sir.
हाँ जी।
Excuse me sir.
जी जी जी।
अ अ, सर मैं ये कहना चाह रही थी कि आप जैसे अब हमें लेखक आने हैं कोई ना कोई, जैसे आप कह रहे हो लेखक पीछे, तो आप हमें रोज का एक दो लेखक दे दिया करो, हम अपने नोट्स बनाते रहे, आप पूछ लिया करो थोड़ा क्लास में, तो मैं सबको ये हो जाएगा सर पूछेंगे तो सर पढ़ के आएँगे सब।
हाँ हाँ।
क्योंकि लेखक बहुत ज्यादा है और <laughs>
चलिए वो एक चीज हो सकती थी, हो सकता था वो, पर अभी उसमें ऐसा होता है लाइव में आज लोग बोलते नहीं है तो फिर ठीक नहीं रहता ना। उस हिसाब से मैंने आपको जो अपना काम दिया है आप उसको करते रहिए। जो जैसे मैंने अभी दूसरे अपने जो ग्रुप के बच्चे हैं उनको मैंने ये कहा है कि वो साथ में गौण विधाओं के प्रश्नों को साथ साथ में करते रहें, मतलब वो खुद से अभी देखें, बाकी बीच में मैं उनको बता दूँगा कि ये ये राइटर जो हैं इनको ज्यादा फोकस करना है और उनको नहीं करना है। फिलहाल आप अपने एंड से जो है यही करते रहना आपने भी कि एक टेस्ट तो आपका ये चलता रहेगा जो हमारा भी भाषा वाला टेस्ट होगा आपका पहला, ठीक है। फिर इसके साथ आपको एडिशनली जो अपने तरीके से अपने खुद से याद रखने हैं, जैसे हमने आपको विधा दे दी, जैसे यात्रा साहित्य दे दिया, अब आपको पता है कि यात्रा साहित्य से कोई ज्यादा प्रश्न नहीं बनते हैं, वहाँ से बनेंगे आपको दो तीन प्रश्न और वो डायरेक्ट प्रश्न आते हैं, जैसे हमने यहाँ पर देखा भी, ठीक है। जैसे रेखा चित्र पूछा गया तो सिंपल सा प्रश्न बन रहा है कि वो किसकी चीज है, किसकी आत्मकथा है, है ना।
हाँ जी।
बस वो चीज आपने खुद से पढ़ ली, उसके प्रश्न आपको वहाँ पर एक दो मिल जाएँगे, वैसा ही रहेगा आपका। गौण विधाएँ आपकी दस से बारह विधाएँ हैं, देखना, आत्मकथा, रेखा चित्र, जीवनी, यात्रा वृतांत, डायरी, इंटरव्यू वगैरह वगैरह जो भी हैं। तो एक दिन में एक कोई भी विधा आप साथ साथ में याद रखे रखें। पर मैं यहाँ पर भले ही बोल देता हूँ, कई बार ऐसा हो जाता है कि टॉपिक जो है वो ज्यादा लंबा हो जाता है तो क्लास हमारी आगे भी चल सकती है, कई बार जल्दी भी हो जाता है खत्म, तो फिर वो टाइम क्लास में मुझे लगता है कि उतना डिस्कशन का मिलता नहीं और ना ही बहुत सारे लोग जो है ज्यादा दिलचस्पी भी दिखाते हैं, ठीक है। तो यही मैं चाह रहा हूँ कि अभी जो चीजें मैं आपको कह रहा हूँ कि इन इनको आपने खुद से देखते रहना है, तो जितना अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए मेरे हिसाब से वो सही है कि अभी ये वाला चलने दो, जहां जहां जो जो चीजें आ रही हैं वो ठीक है, और दूसरी तरफ जो आपका गद्य पोर्शन है उसको साथ साथ में निकालते रहिए, ठीक है। बाकी तो पढ़ने के लिए तो खैर मैं आपको बोल दूँ कि आप कल जो है भारतेंदु को पढ़ के लाइए, फिर भारतेंदु के ऊपर ही अगर मैं पूछने लग जाऊँ तो दो प्रश्नों से तो बात नहीं बनेगी, है ना, वैसा हो जाएगा। नहीं तो फिर एक डे फिक्स करना पड़ेगा लास्ट वाला, जैसे वीकेंड हो सकता है, वैसा हो सकता है, पर वीकेंड तक हमारा जो है टॉपिक खत्म हो जाता है मान लीजिए कभी, फिर वहाँ पर वो चीज आ जाती है। तो अभी फिलहाल ऐसे ही चलने देते हैं क्योंकि ऐसे ठीक रहेगा, आप जो है इसको कर लेंगे, ऐसा नहीं है कि
सर
ओके।
आपको छूट जाएगा कुछ।
सर मेरे पास तो अभी कोई बुक
हम्म हम्म।
सर
नहीं है ऐसी वो जो मैंने बताई थी ना अभिनव की उसमें होंगी ये में।
हाँ जी। आ, उसमें तो होनी चाहिए, वो तो सारी सारी बुक में मिल जाएँगी, वो तो लूसेंट सामान्य हिंदी की बुक में भी मिल जाएँगी आपको।
हाँ जी सर मैंने अभी सब मंगवाई है वो ना गोविंद पांडे की बुक मंगवाई है वो सैटरडे तक ही आएगी वो ना।
हम्म हम्म हम्म।
तो फिर
सर
जी।
सर एलटी कमीशन कब तक होगा?
अब ये सवाल मुझसे मत कीजिए, ये तो कमीशन से ही पूछना पड़ेगा। हम तो पिछले दो, दो एक साल से तैयारियों पे ही लगे हुए हैं, तो ये सवाल तो मैं नहीं बता पाऊंगा कि कब होगा।
2023 में आएगा।
2023? <laughs> ये कौन बोल रहे हैं? कपिल, कपिल कौन बोल रहे हैं? कुलदीप है, कौन है क्लास में अभी?
जी सर, जी सर।
कुलदीप, ओके ओके, 2023, हाँ तो 2023 तक तो हमारा सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा बढ़िया रिवीजन रिवीजन के साथ। अम, फिर तो हम्म।
जी जी गुरुजी।
<laughs> चलिए
यस सर, अच्छे से रिवीजन भी हो जाएगा।
चलिए ठीक है, फिर आज के लिए फिलहाल अभी इतना ही। बाकी आप सब लोग पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए और यूं ही मुस्कुराते रहिए, इसी उम्मीद के साथ कि कल हम एक नए टॉपिक की शुरुआत नए तरीके से करेंगे। तब तक सब लोगों के लिए बाय बाय, गुड नाइट, शुभ रात्रि, शब खैर।
Good night sir.
Good night sir.
Good night.
Good night.
Good night sir.
Good night sir.